हेलो बच्चों, आज हम लोग मराठी सुलभ भारती इयत्ता आठवीं का लेसन नंबर पाँच, Ghatat ghat varandhaghat, इसको स्टडी करेंगे। तो इसका मीनिंग है, घाटों में सबसे अच्छा घाट वरंधा घाट है। तो ये लेसन पढ़ने से पहले इसके ऑथर है महेश तेंदुलकर, इनका यहाँ इंट्रोडक्शन दिया हुआ है। तो इनकी जो बहुत सारी फेमस प्रसिद्ध किताबें हैं उसके नाम दिए हुए हैं। तो ज़्यादा करके इनकी किताब एक ऐतिहासिक है और या प्रवास वर्णन पर है, यानी हिस्टोरिकल है, या तो इन्होंने जो सफ़र किया था उसका डिस्क्रिप्शन है। तो ये जो करंट लेसन है ये भी वरंधा घाट में, सह्याद्री में जो वरंधा घाट है माउंटेन रेंज में, तो वहाँ ये गए थे घूमने, तो वहाँ का इन्होंने अच्छा एक अनुभव बताया है कि क्या-क्या उन्होंने वहाँ देखा। ये उनकी बुक भटकंती अनलिमिटेड यानी घूमने फिरने वाली जो बुक है उसी में से लिया गया है। तो चलो देखते हैं इस सफ़र में लेखक ने वरंधा घाट में क्या-क्या देखा। ये वरंधा घाट दिख रहा है यहाँ पर, बहुत खूबसूरत सह्याद्री में ये घाट है। तो चलो हम लोग ये पढ़ना शुरू करते हैं। ज्येष्ठ महीना सुरू झाला। ज्येष्ठ ये मराठी कैलेंडर का एक महीना है, जैसे इंग्लिश में जनवरी फरवरी है, ऐसा मराठी में कार्तिक श्रावण ये सब रहते हैं, उसी में का एक महीना ज्येष्ठ है। तो ये बारिश के महीने में आता है ज़्यादा करके, यानी जून जुलाई के वक्त में। तो इसीलिए ज्येष्ठ महीना शुरू हुआ कि पावसाचे वेध लागतात, कि बारिश शुरू हो जाती है। सोसाट्याचा वारा आणि पहिल्या पावसाच्या सरींची वार्ता पसरणारा मातीचा सुगंध हे अगदी प्रत्येक वर्षी येतच असतं। यानी उन्होंने क्या कहा है, बारिश शुरू होती है तो सोसाट्याचा वारा यानी ज़ोरदार हवा चलती है, और पहिल्या पावसाच्या सरींची, पहली बारिश की जो धार होती है उसकी वार्ता पसरणारा, उसके बारे में बताने वाला, सबको फैलाने वाला क्या है, मातीची सुगंध, मिट्टी की जो अच्छी खुशबू आती है पहले बारिश में, हे अगदी प्रत्येक वर्षी येतच असतं। तो ये हर वर्ष तो हर बरस ये सुगंध आती है, हर बरस बारिश होती है। तरीही ते दरवेळी नवीन वाटते, लेकिन फिर भी वो हर बार नई लगती है। बालपणी बेफाम होऊन ये ग ये ग सरी माझे मडके भरीच्या तालावर पावसात चिंब चिंब भिजणं, यानी उनको अपने बचपन की बात याद आ रही है कि बारिश शुरू होते ही बच्चे क्या करते हैं, बारिश में नाच के ये ग ये ग सरी माझे मटके भरी, तो ये गाना गाते हैं बच्चे लोग, इसके ताल पर नाचते हैं और बारिश में एकदम भीग जाते हैं। आणि त्याबद्दल आई वडिलांकडून पोटभर मार खाना। तो बारिश में बहुत भीग के जब बच्चे घर आते हैं तो माँ बाप के हाथ से पेट भर के मार भी खाते हैं कि क्यों भीग गए थे, आपके साथ भी ऐसा हुआ होगा बचपन में। तो वही पोएट यहाँ पर बता रहे हैं।
आजी आजोबांकडून कागदी होड्या करायला शिकून त्या पावसाच्या पाण्यात सोडण्यासाठी पुन्हा पावसाची आतुरतेने वाट पाहना. और आजी आजोबा यानी ग्रैंड मदर ग्रैंडफादर से कागदी होड्या यानी पेपर बोट करायला शिकून यानी उसको बनाना हम सीखते थे और त्या पावसाच्या पाण्यात सोडण्यासाठी, बारिश के पानी में उसको छोड़ने के लिए पुन्हा पावसाची, फिर से बारिश की आतुरतेने वाट पाहना, बहुत बेसब्री से इंतज़ार करते थे. अशा कितीतरी आठवणी घेऊन दरवर्षी पाऊस येत असतो. ऐसी कितनी सारी यादें, आठवणी यादें मेमोरीज लेकर दरवर्षी हर बरस बारिश आती है. पण मोठा झाल्यावर इंद्रधनुष्यात उमलणाऱ्या रंगांचे अर्थ उमगू लागतात. लेकिन जब हम बड़े हो जाते हैं तो इंद्रधनुष, इंद्रधनुष यानी रेनबो, रेनबो में जो अलग अलग कलर्स होते हैं, उमलणाऱ्या रंगांचे अर्थ यानी रेनबो के कलर्स के मीनिंग समझ में आते हैं. यानी एक फिलोसॉफिकल एक वाक्य लिखा है पोएट ने कि बचपन में तो रेनबो, बारिश ये सब बहुत अच्छी लगती है, लेकिन बड़े होने के बाद इनके असल मीनिंग ज़िंदगी में समझ में आते हैं. यानी रेनबो के अलग अलग कलर्स को पोएट कह रहा है कि ज़िंदगी के उतार चढ़ाव, ज़िंदगी में सुख दुख ये सब जो आती है इंसान के ऊपर, तो ये रेनबो के कलर्स के जैसे है. अलग अलग कलर्स के जैसे अलग अलग हालात इंसान पर आते हैं, तो बड़े होने के बाद उसका मीनिंग समझ में आता है. बरसण्याचा अर्थ कळू लागतो आणि हुरहुर, तळमळ अशा शब्दांचा थेट प्रत्यय होऊ लागतो. बरसना, बरसने ये एक वर्ड है, इसका अर्थ, इसका मीनिंग कळू लागतो, समझ में आता है. आणि हुरहुर, तळमळ अशा शब्दांचा, और इसके साथ में हुरहुर, तळमळ ऐसे ऐसे वर्ड्स के, यानी ये जो सब वर्ड्स है हुरहुर, तळमळ, ये इंसान की अंदर की जो भावना होती है जब दुख में इंसान होता है तो उसको दर्शाते हैं. तळमळ यानी उसके दिल में बहुत बेचैनी हो रही है. तो ये शब्द के थेट प्रत्यय यानी जैसे ये शब्द सामने हमारे आ गए हो पिक्चर के रूप में, तो ऐसा बड़े होने पर इंसान को उसकी अलग अलग ज़िंदगी में जो हालात आते हैं उससे इन सब वर्ड्स को के मीनिंग भी समझ में आते हैं और ऐसा लगता है कि ये वर्ड ज़िंदा होके सामने आ गए. यानी एक फिलोसॉफिकल लेखक उसका वर्णन कर रहा है. पावसाच्या आगमनाने गतकाळातले ते क्षण पुन्हा जिवंत होतात. तो बारिश आते ही गतकाळातले यानी पुराने ज़माने के ते क्षण यानी वो मेमोरीज, वो लम्हे पुन्हा जिवंत होतात, फिर से जिंदा हो जाते यानी फिर से याद आ जाते. डोळ्यांसमोर येऊ लागतात, आंखों के सामने आने लगते हैं पुरानी यादें. आणि कधी कधी, और कभी कभी पाप मधून अलगदपणे वाहूनही जातात. कभी कभी आंखों से अलगदपणे आहिस्ता से वाहूनही जातात, बह के चले जाते हैं, यानी आंखों से आंसू निकल जाते हैं. मग डोळ्यांतला कोणता आणि बाहेरचा कोणता तेच कळत नाही. तो उस उस वक्त आंखों में से कौन सा पानी जा रहा है और बा, बाहर बारिश का कौन सा पानी है ये समझ में नहीं आता है, यानी दोनों जगह पानी होता है. बहुत डीप मीनिंग वाले वर्ड्स पोएट ने लिखे हैं यहाँ पर. असं बरंच काही अनुभवायचं असेल तर वरंधा घाट गाठलाच पाहिजे. ऐसे बहुत सारी चीज़ आपको एक्सपीरियंस करना हो तो वरंधा घाट आपको आना ही चाहिए. गाठलाच पाहिजे यानी यहाँ आना ही चाहिए. तो अब इंट्रोडक्शन के बाद लेखक अब वरंधा घाट के डिस्क्रिप्शन पर आए हैं. वरंधा घाट में क्या क्या यादें और क्या क्या वहाँ निसर्ग है वो लेखक अब बताएंगे. पुण्याहून महाडकडे जाताना हिरव्या हिरव्या रंगाची झाडे पाहत पाहत पावसाळ्यातले टिपिकल पावसाळी कुंद वातावरण एन्जॉय करत करत प्रवास सुरू असतो. अब ये कहाँ पर है वरंधा घाट? पुण्याहून महाडकडे जाताना, पुणे शहर से महाड़, ये भी एक जगह का नाम है, यहाँ जाते हुए रास्ते में हरे हरे रंग के झाड़ देखते देखते बारिश का टिपिकल मौसम एंजॉय करते हुए सफ़र शुरू होता है. तो बंदिस्त गाडीत सुक्याने करण्यात जितकी मजा असते त्याहीपेक्षा जास्त दोन चाकीवर अंग भिजवत करण्यात असते. तो ये सफ़र बंद गाड़ी में सूखे सूखे करने में जो मज़ा है उससे ज़्यादा मज़ा दोन चाक पर यानी बाइक के ऊपर अंग भिजवत अपना जिस्म भिगाते हुए करने में ज़्यादा मज़ा है. यानी बाइक के ऊपर भीगते हुए आप जाओगे तो बहुत ज़्यादा आपको मज़ा आएगा. पावसाचं पाणी अंगावर घेत आणि रस्त्यावरून येणाऱ्या जाणाऱ्यांच्या अंगावर उडवत, बारिश का पानी अपने आंग के ऊपर लेते हुए यानी भीगते हुए और रास्ते में आने जाने वालों के ऊपर पानी उड़ाते हुए, बाइक आप बारिश में चलाते हो तो पानी उड़ता है लोगों पर. बेफाम वारा छातीवर झेलत, अब बारिश में वैसे ही हवा ज़ोरों में चलती है और बाइक पे आप जा रहे हो तो और ज़ोर पे आपकी छाती पे हवा लगेगी, तो उस हवा को अपने छाती पर लेकर आवडती गाणी गुणगुणत, अपने पसंद के गाने गुनगुनाते हुए पावसाळी प्रवास करण्यातली मजा तर काही औरच असते. बारिश में इस तरह सफ़र करने की मज़ा तो कुछ और ही होती है. असा शरीर गारठवणारा आणि मनाला उभारी देणारा प्रवास कधी संपूच नये असा वाटते. तो ऐसा सफ़र जिससे शरीर एकदम ठंडा हो जाता है, गारठवणारा एकदम ठंड कर देने वाला, और दिल उससे क्या हो जाता है, एकदम ऊपर चले जाता है. उभारी यानी खुशी से दिल, हवा लगती है और बारिश में दिल जिस्म को तो ठंडी लगती है लेकिन दिल बहुत खुश हो जाता है. तो ऐसा प्रवास कभी ख़त्म न हो ऐसा लगता है.
पण पाहता पाहता मैलांचे दगड मागे पडत जातात आणि आपण येऊन पोहोचतो ते वरंधा घाटात। लेकिन देखते देखते जो मील के पत्थर होते हैं, मैलांचे दगड़ मील के पत्थर पीछे जाते रहते हैं और हम अपने मंजिल वरंधा घाट पर पहुंच जाते हैं। Ghatat ghat varandhaghat बाकी सब घाटिया असे इथे आल्यावर वाटते। तो यहाँ आने पर क्या मालूम पड़ता है कि घाटों में घाट क्या है, वरंधा घाट, और बाकी सब क्या है, घाटिया है। यानी सबसे अच्छा घाट यही है, यहाँ आने पर ये समझ में आता है उसकी खूबसूरती देखने पर। पाण्यावर झुकलेल्या हिरवा हिरव्या गच्च झाडीतून रोरावत बाहेर येणारे धबधबे। अब वरंधा घाट की खूबसूरती को लेखक ने यहाँ चार पांच लाइन में एक्सप्लेन किया है। ये आपको क्वेश्चन आंसर्स में भी आएगा बच्चों, तो इसको अच्छे से आप लोग ध्यान से सुनो। तो क्या क्या वहाँ है वरंधा घाट में, क्या खूबसूरती देखने मिलती है, निसर्ग का क्या चीज़ देखने मिलती है, नेचर नेचर का। पाण्यावर झुकलेले हिरव्या गच्च झाडीतून, पानी पर झुके हुए हरे हरे झाड़ों में से रोरावत बाहेर येणारे धबधबे, यानी आवाज़ करते हुए बाहर आने वाले बारिश के धबधबे। दरी दरीतलं हिरवं रान, दरी यानी दो पहाड़ों के बीच में जो जगह होती है उसको दरी बोलते हैं, इंग्लिश में वैली बोलते हैं। तो वो जो वैली होती है उसका हिरवा रान यानी वहाँ हरे कलर का मैदान होता है, हरियाली होती है। ढगाळलेले डोंगर, डोंगर यानी पहाड़, और ढगाळलेले ढग यानी बादल, बादलों से भरे हुए। बारिश के मौसम में आपने देखा होगा कि पहाड़ों के ऊपर पूरा बादल छा जाता है। पावसाची सतत धार, बारिश की सतत कंटिन्यूअस धार चलते रहती है, रुकती नहीं है बारिश। मोठमोठ्या दगडांवर आसडू मारत धावत खडाडत वाहणारे पाणी, बड़े बड़े पत्थरों पर ठोकर देते हुए भागते हुए खड़खड़ आवाज़ करके बहता हुआ पानी। असे निसर्गाचे विहंगम दृश्य डोळ्यांसमोर येते। ऐसे नेचर का बहुत ब्यूटीफुल दृश्य आंखों के सामने आता है। अन नजरेचे पारणे फेडून जाते। तो उससे क्या होता है, ये एक प्रोवर्ब है, कहावत है कि नजरेचे पारणे फेडून जाते, आंखों में वो घूमने लगता है मंजर, बहुत खूबसूरत होता है। त्या पावसाळी वातावरणात भजीवडे चहा असा चमचमीत मेनू मजबूत चापायला वरंधा घाटातल्या टपऱ्यांसारखी दूसरी जागा नाही। ऐसे बारिश के मौसम में ये भजिए वड़े चाय ये सब इंसान को बहुत अच्छा लगता है खाने के लिए। तो चमचमीत मेनू, ऐसा मेनू यानी वो जो होटल में मेनू कार्ड देते हैं, तो ये खाने की जो चीज़ें हैं इसको बहुत मजबूत चापायला बहुत खुशी से चाव से खाने के लिए ये वरंधा घाट के टपरियांसारखी, यानी वरंधा घाट में जो छोटी छोटी टपरी बनी हुई है जहाँ पर ये चीज़ें वो लोग बनाते रहते हैं, दूसरी कोई जगह नहीं है, यानी बहुत अच्छा ये सब चीज़ मिलती है यहाँ पर। श्री वाघजाईच्या सोबतीने उभारलेल्या टपऱ्यांमधून हा राजेशाही खाना अगदी ताजा ताजा तयार केला जातो। तो कहाँ पर ये ताज़ा ताज़ा खाना बनता है? वाघजाईच्या सोबतीने। वाघजाई क्या है? एक मंदिर है वहाँ पर फेमस, वाघजाईचा मंदिर। उसके सोबतीने यानी उसके बाजू में उभारलेल्या टपऱ्यांमधून, छोटे छोटे टपरी बने हुए हैं, उसमें ये राजशाही खाना, राजशाही खाना यानी राजा महाराजा के यहाँ जो मिलता होगा ऐसा खाना। तो ये खाना तो बहुत सादा सा है, भजी और चाय, लेकिन लेखक इसको राजशाही खाना क्यों कह रहे हैं? क्योंकि ये बहुत बारिश के मौसम में बहुत टेस्टी लगता है, बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ ये तैयार होता है ताज़ा ताज़ा खाना। गरमागरम कांदा भजी, आलं लसूण घालून तळलेला गरम गरम बटाटेवडा आणि सोबत वाफडलेला चहा। क्या क्या है? कांदा भजिया और बटाटे वड़ा और गरम गरम चहा। ये है राजशाही खाना। बाहेर बरसणाऱ्या पावसाकडे पाहता पाहत या गरमागरम मेनूचा आस्वाद घेत रानवाऱ्याचं घोंघावणं ऐकत, आप वहाँ टपरी के अंदर खाते खाते बाहर क्या नज़ारा दिख रहा है? बारिश गिर रही है और ये गरम गरम खाना हम खा रहे हैं और रानवाऱ्याचा घोंघावणा ऐकत, रानवारा वारा यानी विंड और रान यानी जो जंगल में से बहता है, यानी वहाँ जो पहाड़ों में से बहती हुई हवा आती है उसका घोंघावना यानी उसकी आवाज़ सुनते हुए, विजेचा और वीज यानी लाइटनिंग, अब बारिश के मौसम में लाइटनिंग थंडर सब होती है, तो विजेचा लख्खन चमकणं अन कडाडणं मनाच्या हार्ड डिस्कवर स्टोअर करत कसा वेळ जातो ते कळतच नाही। तो ये बीज चमकना और बीज की आवाज़ कड़कड़ना तो मन के हार्ड डिस्क पर, जैसा कंप्यूटर के हार्ड डिस्क में मेमोरी स्टोर होती है, ऐसा दिल के हार्ड डिस्क पर ये सारे नज़ारे, ये सारे आवाज़ स्टोर करते हुए कैसा वेळ यानी कैसा वक्त गुजरता है मालूम ही नहीं पड़ता, कळत नाही, मालूम नहीं पड़ता। बराच वेळ गेल्यावर थोडासा भिजावंसं वाटतं। बहुत वक्त गुजर जाने पर थोड़ा भीगने जैसा लगता है। पाव मोकळे करावेसे वाटतात, पैर थोड़ा खुले करे ऐसा लगता है। थोड़ा डेअरिंग करावंसं वाटतं, कुछ थोड़ा डेअरिंग करके बारिश में जाए ऐसा लगता है। जर असं खरंच वाटत असेल, अगर आपको ऐसा सचमुच लगता है, तर इथे अशा जिगरबाज भटक्यांसाठी कावळ्या किल्ला सज्ज आहे। तो यहाँ पर ऐसे जिगरबाज भटक्यांसाठी, जिगरबाज यानी ऐसा डेयरिंग करने वाले, और भटक्यांसाठी यानी घूमना फिरना जिनको पसंद हो ऐसे लोगों के लिए कावड्या किल्ला सज्ज आहे। कावड़ा किला ये एक पुराना किला है, वहाँ पर सज्ज है यानी वो तैयार है, ऐसे लोगों के लिए ये कावड़ा किला तैयार है।
अब ये कावड़ा किल्ला क्या है, इसके बारे में बताएंगे। कावळ्या किल्ला तसा बराच मोठा आहे। कावड़ा किल्ला तो बहुत बड़ा है। तो फोडूनच वरंधा घाटाचा शेवटचा टप्पा तयार केला आहे। उसको तोड़कर ही वरंधा घाट के जो लास्ट का जो टप्पा है वो तैयार किया गया है। श्री वाघजाई मंदिराच्या बरोबर वरच्या भागात डोंगर माथ्याजवळ नऊ टाक्यांचा समूह आहे। अब श्री वाघजाई मंदिर हमने पहले पढ़ा था, उसके बरोबर यानी उसके सामने वरच्या भागात ऊपर के हिस्से में डोंगर माथ्याजवळ, डोंगर माथा यानी डोंगर का जो माथा यानी डोंगर का जो हेड, डोंगर के टॉप के जवळ नज़दीक नऊ टाक्यांचा समूह आहे। नौ टैंक्स बनी हुई है, नौ टैंक का एक ग्रुप है। यानी पुराने ज़माने में वो किले के अंदर वो लोग पानी के टैंक बनाते थे ताकि अगर किले में बहुत देर तक रहना पड़े तो पानी खाना सब हो। तो कोणे एकेकाळी तो कावळ्या किल्ल्याचा एक भाग होता। तो पुराने ज़माने में वो कावळ्या किल्ले का ही एक हिस्सा था। भजी वडे चहाच्या टपऱ्यांच्या बाजूने अवघ्या दहा पंधरा मिनिटांतच इथं जाऊन पोहोचता येतं। वो जो भजी की टपरी थी वहाँ से दस पंद्रह मिनट में यहाँ हम लोग जा सकते हैं। पाण्याला जीवन का म्हणतात ते इथे आल्यावर कळतं। पानी को जीवन क्यों कहते हैं वो यहाँ आकर समझ में आता है। काळ्याशार पाषाणात खोदलेली पाण्याची ती टाकी कित्येक वर्षे कित्येकांची तहान भागवत असतील कोण जाणे। तो काले पत्थरों में, काले काले पत्थरों को खोद कर ये पानी की टाकी पुराने ज़माने में बनाई थी। तो कितने वर्षे यानी बहुत सालों से और कितने लोगों की प्यास बुझा रही है। तहान यानी प्यास, ये किसे पता, यानी कितने लोग इसका फ़ायदा उठा रहे हैं। तो पानी कितना इम्पोर्टेंट है। ओल्या वाटेने परत जाताना अंगावरचे कपडे हमखास रंगतात, कारण पायवाटच तशी रंगीली आहे। अब ओल्या वाटेने यानी गीले रास्ते पर से परत जाताना वापस जाते हुए अंगावरचे कपड़े, अपने जिस्म पर जो कपड़े हैं, हमखास रंगतात यानी उस पर बहुत रंग लग जाता है। कारण पायवाटच तशी रंगीली आहे, क्योंकि वो रास्ता ही वैसा कलरफुल है, यानी उसकी जो मिट्टी है वो लाल कलर की या कीचड़ जैसी होगी जो जिस्म पे कपड़े में लग जाती है। पहाड़ों की मिट्टी ऐसी होती है। परत एकदा आपण डांबरी रस्त्यावर येतो। फिर वहाँ से बाहर आने पर फिर से हम डांबर के रास्ते पर आ जाते हैं। उजव्या हाताच्या वळणावर कावळ्या किल्ल्याकडे जाणाऱ्या पायवाटेवर नजर स्थिरावते। तो उजव्या हाताच्या वळणावर राइट राइट हैंड पे जो टर्निंग है वहाँ से कावड़ा किला जाने का पायवाट यानी पैर से चलने का छोटा सा रास्ता नज़र आता है।
बांधीव पायऱ्या पार करून अरुंद पायवाटेने कारवीच्या झाडीतून, तो ये रास्ता कैसा है? बांधीव पायऱ्या यानी बनाई हुई छोटी छोटी पायरी है, स्टेप्स है। पहाड़ों के ऊपर देखा होगा आपने, छोटे छोटे स्टेप्स बनाए होते हैं। पार करून, इसको पार करके अरुंद पायवाटेने, अरुंद यानी बहुत जो विड्थ में छोटा हो, बहुत छोटा सा रास्ता, पायवाट यानी पैर से चलने वाला रास्ता, कारवीच्या झाडीतून, और इस रास्ते के ऊपर कारवी के झाड़ भी साइड से आ रहे हैं। तो रास्ता वैसे ही छोटा, ऊपर से उस पर झाड़ भी है। छोटे से रास्ते में झाड़ों को हटाते हटाते जाने से क्या होता है, हृदयाची धड़धड़, दिल की जो धड़कन है वो बहुत बढ़ जाती है, यानी डर लगता है कहीं यहाँ से गिरे तो क्या होगा। तो ऐसे कोई रास्ते पे आप कहीं कभी गए हो क्या बच्चों, तो आपको ये समझ में आएगा। वाढवणारी वाढवणारा ट्रैक सुरू होतो, यानी दिल की धड़कन बढ़ा देने वाला ट्रैक। ट्रैक यानी जो पहाड़ पे चढ़ते हैं उसको बोलते हैं, इंग्लिश वर्ड है ट्रैकिंग। वरंधा घाटाच्या उत-, उत्तरेला पसरलेल्या डोंगराच्या सोंडेवरून जाताना, अब वरंधा घाट के उत्तर में, उत्तर यानी नॉर्थ दिशा में, पसरलेल्या डोंगराच्या, पसरलेल्या यानी फैले हुए पहाड़ों के सोंडेवरून जाताना यानी उसके बेस से जाते हुए डावीकडे खाली वरंधा घाटाचा कोकणात उतरून जाणारा वळणावळणाचा रास्ता दिसतो। डावीकडे यानी लेफ्ट साइड में, खाली यानी नीचे, वरंधा घाटाचा, वरंधा घाट का कोकणात उतरत जाणारा, कोकण में उतर के जाने वाला वळणा वळणाचा रास्ता दिसतो। वळणा वळणाचा यानी पहाड़ का जो रास्ता होता है घाट का, आपने देखा होगा ऐसा टर्न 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 सांप के जैसा हो जाता है, तो वैसा रास्ता हमको दिखता है। ये रास्ता कहाँ जाता है? कोकण की तरफ जाता है। इथून पाय सटकला की थेट समर्थांच्या शिवथरघळीत। तेव्हा जर कोकणात जायचं नसेल तर देशावरच्या मातीत सावधपणे पावलं टाका टाकत टाकत जायला हवं। तो यहाँ से अगर पैर फिसल गया तो आप कहाँ पहुँचोगे सीधा? ये एक जगह है कोकण में, समर्थांच्या शिवथर, तो यहाँ पर आप पहुँच जाओगे। यानी वहाँ से अगर गिरे तो लुढ़कते लुढ़कते सीधा कोकण पहुँच जाओगे। तो तेव्हा जर कोकणात जायचे नसेल तो अगर आपको सीधा कोकण नहीं जाना है तो आपको क्या करना चाहिए? तर देशावरच्या मातीत, अपने देश की मिट्टी पर सावधपणे पावलं टाकत टाकत जायला हवं। सावधपणे बहुत ध्यान से पैर रखते जाना चाहिए, यानी ये रास्ते में बहुत ध्यान से चलना चाहिए। डोंगरधारेच्या कड्यावरून जाणारी अरुंद पायवाट एका सपाटीवर येऊन थांबते। अब डोंगरधारेच्या यानी इस माउंटेन रेंज के कड्यावरून साइड से जाणारी, जाने वाली अरुंद पायवाट, बहुत छोटी सी पैर का रास्ता, चलने का रास्ता, एका सपाटीवर येऊन थांबते। अब ये थोड़ा आगे जाने पर एक सपाटी यानी एक छोटी सी बड़ी जगह आ जाती है, वहाँ ये रास्ता रुक जाता है।
तशी सपाटी ही अरुंदच, लेकिन वो जो सपाटी है वो भी छोटी ही है, क्योंकि वो पहाड़ का रास्ता है तो वहाँ तो बहुत ज़्यादा बड़ी जगह तो होगी नहीं, लेकिन ये रास्ते से थोड़ी सी बड़ी जगह है। तिथून पुन्हा एकदा कारवीची झाडे झाडी बाजूला करत करत, वहाँ से फिर एक बार कारवी के झाड़ को बाजू करते करते शेवटी आखिरकार एका टेकडाची उतरण उतरून, एक टेकड़ी से थोड़ा सा उतर के अखेरची चढाई समोर येते। वरंधा घाट के आखिर में यानी टॉप में जाने की जो चढ़ाई है वो सामने आती है। इथून वरंधा घाटाचा मस्त दर्शन घडतं। यहाँ से वरंधा घाट का बहुत अच्छा दृश्य दिखता है, यानी बहुत ऊंचाई पर हम आ गए हैं, नीचे पूरा वरंधा घाट हमको नजर आता है। डोंगरच्या सोंडेच्या शेवटी जोत्याचे अवशेष आणि ढासळून गेलेल्या बुरुजाचे अवशेष दिसतात। अब ये यहाँ पर कुछ खंडर है पुराने ज़माने के, यानी पुराने ज़मान का ज़माने का किला है, तो वहाँ उसके अवशेष यानी उसके खंडर जो बचा हुआ है अभी जो वो दिखता है। क्या क्या दिखता है? ढासळून गेलेल्या बुरुजाचे अवशेष, यानी ढासळून गेलेले यानी वो जो गिर गया है, बुरुज यानी वो जो टावर होता है जिस पर सैनिक लोग खड़े रह के वॉच करते हैं, तो वो गिर गया है, उसके कुछ खंडर बाकी है, वो दिखता है वहाँ से। और क्या दिखता है वहाँ से? कोकणातला निसर्ग पाहत काही वेळ इथेच शांत उभा राहायला हवं। क्योंकि यहाँ से पूरा कोकण दिखता है, तो कोकण का निसर्ग यानी कोकण की नेचुरल ब्यूटी देखते हुए कुछ देर इधर शांत यानी साइलेंस में उभा राहायला, खड़े रहना चाहिए, यानी कुछ देर खामोश रह के नेचर की ब्यूटी देखना चाहिए। निसर्गातील अनुभवलं हवं, निसर् निसर्गगीत अनुभ अनुभवायला हवं। निसर्गगीत यानी निसर्ग का गाना अनुभवायला एक्सपिरियन्स करना चाहिए। परतीच्या प्रवासात डोळ्यांत साठवलेले ते पावसाचे चार क्षण, परतीच्या यानी वापसी के सफ़र में डोळ्यांत साठवलेले, आँखों में इसको बसाकर, जैसे पिक्चर्स को कैमरा में हम लोग कैद कर लेते हैं, ऐसे ही इसको अपने आँखों में कैद कर लिया है हमने नेचर की ब्यूटी को, तो उसको आँखों में बसाकर ये चार क्षण, ये जो चार लम्हे हमने गुजारे थे, अरुंद पाय वाटेवरून अनुभवलेले अनुभवलेला तो थरार, यानी छोटी सी पहाड़ के रास्ते पर जो हमने एक्सपीरियंस किया, थरार यानी जिस्म में थरथराहट हो गई क्योंकि वहाँ डर गए थे हम, छोटा सा रास्ता था, वो भी एक एक्सपीरियंस होता है। कारवीच्या झाडाचे ते काळकन मोडणं आणि त्याचा आवाज ऐकून, कारवी का झाड़ का कोई टहनी अचानक टूट गई, हम हटा रहे थे रास्ते में से, तो उसकी जो आवाज़ हुई, कड़कन आवाज़ जो हुई, उससे अचानक क्या हो गया, काळजात लख्ख होणं, यानी हमारे कलेजे में एक झटका लगता है, यानी इतने डेंजर रास्ते से हम जा रहे हैं, अचानक कोई आवाज़ आई तो क्या डर जाते हैं हम कि कहीं कुछ हमारे ऊपर गिर तो नहीं गया या हम कहीं नीचे तो नहीं गिर जाएंगे। तो उसको क्या कहते हैं? काळजात लख्ख होणं। आणि लगेच त्यातून सावरणं, और एक ही लम्हे में हम उससे बाहर भी आ जाते हैं कि नहीं कुछ नहीं हुआ, सब सेफ है। हे सारं सारं काही आठवत राहतं, ये सारी चीज़ें हमको याद आते रहती है बाद में। हसता हसता रडवणारा आणि रडत रडत हसवणारा, यानी हंसते हंसते रोना आ जाए और रोते रोते हंसना आ जाए। ये कैसे होता है? यानी हंसते हंसते यानी अच्छा नेचर की ब्यूटी देख रहे थे, अचानक कुछ पैर फिसला या कुछ वहाँ से आवाज़ आई तो डर गए अचानक कि क्या हो गया, तो हंसते हंसते रोना आ गया। और रोते रोते हंसना यानी डरते डरते कहीं अच्छे जगह पर पहुँचे, वहाँ से नेचर की ब्यूटी देखकर हंसी आ गई। तो ऐसा ये ट्रैक है। हा ट्रैक एन्जॉय करायचा असेल तर वरंधा घाटाच्या दिशेने आपल्या गाडीची चाक वाढवायला हवी। तो ऐसा ट्रैक अगर आपको एक्सपीरियंस करना हो तो वरंधा घाट के दिशे में, उसके डायरेक्शन में अपने गाड़ी के चाक आपको मुड़ाना चाहिए, यानी यहाँ पर आना चाहिए। तो ये बहुत ही अच्छे तरीके से लेखक ने वरंधा घाट में प्रवास जो उन्होंने किया था उसका वर्णन किया है। तो लेखक की ये खूबी ही थी, उनकी सारी बुक्स ऐसी ही प्रवास के ऊपर ही है, तो बहुत अच्छे से इन्होंने इसको वर्णन किया है। तो आप भी कभी ऐसे कोई घाट पे अगर गए होगे तो आपको ये सब चीज़ें अच्छे से समझ में आई होगी, वरना आप कभी घाट पर जाओगे तो आपको एक्सपीरियंस होगा। तो ये लेसन को अच्छे से बच्चों रीड कर लो, इसके क्वेश्चन आंसर्स हम नेक्स्ट वीडियो में देख लेंगे। जब तक के लिए बाय बाय।